हाय बच्चों, एक गेम खेलते हैं। मैं तीस सवाल दूंगा, तुम तीस सवाल लगाना। कुछ नहीं करना तुम्हें, सिर्फ सवाल लगाने हैं, पूरी शिद्दत से करना, आखिरी मौका है। सो, इस तरीके से हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा session number two on animal kingdom. Yes, इससे पहले हमने एक सेशन लिया है animal kingdom पे, जहाँ पे हमने तीस सवाल लगाए थे। आज पार्ट टू हम करने वाले हैं। एंड जितनी शिद्दत से तुमने एनिमल मूवी देखी है ना, वादा करो उतनी ही शिद्दत से तुम ये सवाल भी लगाने वाले हो। और स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस मुलाकात को। तो पहले सवाल के साथ हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे question number one that is telling you which of the following is a fresh water sponge. इनमें से कौन सा फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है आपको ये बताना है, ठीक है। तो पहले आप खुद से अटेम्प्ट कीजिए, फिर हम इसका सॉल्यूशन साथ में देखते हैं। देखा जाए तो यार साइकोन की बात कर रहा है, स्पॉन्जेला की बात कर रहा है, स्पॉन्जिला और यू स्पॉन्जिया और प्लूरोब्रैकिया। सो एनीवेज हम जानते हैं कि यार हमारा प्लूरोब्रैकिया जो है वो तो हमारा स्पॉन्ज है ही नहीं। That's comes from the kingdom phylum that is Ctenophora, right. तो ये तो एनीवेज हमारा आंसर नहीं होने वाला। बात करते हैं साइकॉन, यू स्पॉन्जिया और स्पॉन्जेला के बारे में। तो इनके कुछ ना कॉमन नेम है, जो कॉमन नेम हमें याद नहीं रहते। तो मैं कॉमन नेम वापस से लिख दे रहा हूँ बिकॉज एनीवेज इन इस चैप्टर को याद करने का बस एक ही तरीका है कि यार टैबलेट्स की फॉर्म में इसको थोड़ा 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 करके रोज़ लो, और इस तरीके से आपको इसके एग्जाम्पल्स जो है याद होने वाले हैं, right. It's not a one और टू डेज चैप्टर की पूरे जोश में आके दो दिन में चैप्टर खत्म कर दोगे, हो ही नहीं सकता, राइट। ये पूरे महीने का चैप्टर है, तो आपको रोज़ थोड़ी थोड़ी टैबलेट्स इसकी लेनी पड़ेंगी, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके साइकॉन के बारे में। तो साइकॉन, यू स्पॉन्जिया और स्पॉन्जेला। तो हमारा जो स्पॉन्जेला है ना, इसे आप फ्रेश वाटर स्पॉन्ज कहते हो, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज। और आप जानते हैं कि आपके मोस्टली स्पॉन्जेस जो होते हैं ना, वो कैसे होते हैं? आपके मोस्टली स्पॉन्जेस जो होते हैं वो मैराइन होते हैं, बट एक्सेप्ट एक दो। तो उनमें से एक कौन है आपका, ये वाला स्पॉन्जेला। सेकंड बात करते हैं यू स्पॉन्जिया के बारे में। तो यू स्पॉन्जिया जो है ये क्या है, ये आपका बाथिंग स्पॉन्ज होता है। So it's a bathing sponge. पहले के टाइम पे जो कुछ लोग थे वो इन स्पॉन्जेस को एज अ बाथिंग पर्पस लेते थे। तो ये थोड़ा सा स्पॉन्जी है ना, इस पर स्पिक्यूल्स होते हैं, तो फॉर डेट पर्पस लोग इसको यूज़ किया करते थे। और जो आपका स्क्वायर पॉम, लाइक यू नो, एक देर कार्टून जिसका नाम है स्क्वायर पैंट स्क्वायर पॉम, तो ऐसे कार्टून सा था, है ना, वो आपके इसी स्पॉन्जेस के ऊपर जो है बनाया गया है। नेक्स्ट साइकॉन की बात करते हैं। तो साइकॉन के बारे में स्पेशल बात क्या है कि साइकॉन जो है ना, लुकोसोलेनिया हमारे पास है, जो कि like you know radial symmetry show करता है। मोस्ट ऑफ द जो आपके स्पॉन्जेस होते हैं ना, मोस्ट ऑफ द स्पॉन्जेस वो कैसे होते हैं, वो एसिमेट्रिकल होते हैं एक्सेप्ट एक, जो कि है Leucosolenia. Leucosolenia that's a kind of a sponge which shows the radial symmetry. तो ये दो तीन बातें जो है ना आप एनीवेज याद कर सकते हो।
राइट। इसके अलावा कुछ और स्पॉन्जेस के एग्जाम्पल भी हम जानते हैं, जैसे आपके पास, आ, बोरिंग स्पॉन्ज होता है, ठीक है। So we have boring sponge, और बाकी मेन एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिखी थी आपके लिए। बाकी इसके अलावा हम बात करते हैं यूक्लेप्टेला के बारे में, हाइलोलेमा के बारे में, right, Euplectella and Hyalomma, so H Y A L O, so Hyalomma हो गया, हाइलोनेमा, ठीक है। तो ये कुछ आपके पास है, जैसे इसे आप कहते हो glass rope sponge, glass rope sponge, right. इसके अलावा जो यूप्लेक्टेला है इसे आप वीनस फ्लाई बास्केट कहते हो, वीनस फ्लाई बास्केट। तो कुछ कॉमन से नेम है जो आपको एनीवेज याद होने चाहिए regarding the sponges, and that's how we can see that correct answer for this question is going to be option number C, Spongilla is a fresh water sponge. अगला सवाल देखो, खुद से अटेम्प्ट कीजिए, फिर हम साथ में सॉल्व करते हैं। कह रहे हैं mark the incorrect statement for the phyla Platyhelminthes to echinoderms. तो प्लेटीहेलमिन्थीस से लेके इकाइनोडर्म्स तक, प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्केहेलमिन्थीस, एनुलेट्स, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का और इकाइनोडर्म्स, इन सब में कॉमन बात क्या है, आपको ये, अ, कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है आपको ये बताना है, ठीक है। तो सारे ग्रुप रिप्रेजेंट्स द ऑर्गन या organ system level of organisation, सब ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सब बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं, या फिर none of these is going to be the correct answer. मैंने चेक किया है, इसके काफ़ी सारे आंसर्स जो है ना वो अगर आप ऑनलाइन पे भी चेक करेंगे ना, ऑनलाइन सोर्सेज पे आपको काफ़ी सारी जगहों पे इसके आंसर्स गलत मिलने वाले हैं। लाइक काफ़ी सारे सोर्सेज ने इसका आंसर नन ऑफ दीज लगाया हुआ है, राइट, विच इज़ रॉन्ग। तो वेल हम इसका आंसर देखते हैं, बाकी आप खुद से एक बार इसको अटेम्प्ट कीजिए। कर लिया, चलिए बात करते हैं सॉल्यूशन की। तो करेक्ट आंसर होगा इसका, हम जानते हैं कि बात कर रहे हैं प्लेटीहेलमिन्थीस से इकाइनोडर्म्स के बारे में, और इकाइनोडर्म्स जो है ना इसके बारे में स्पेशल पॉइंट हमें क्या याद रखना है कि इसकी सिमेट्री स्पेशल है। जो सिमेट्री होती है इसकी दो तरीके से होगी, अगर लार्वा में पूछोगे तो कुछ और पाया जाएगा और एडल्ट में पूछोगे तो कुछ और पाया जाएगा। एडल्ट में क्या होती है, इनकी रेडियल सिमेट्री होती है, like starfish, right. So adult में आप इनकी स्टारफिश आ जाएगा example, that is radial symmetry. और बात करें लार्वा की तो उसमें होती है बायलेटरल सिमेट्री, फाइन। तो इकाइनोडर्म्स जो है अगर उसमें कहा जाए कि यार कि ये हमेशा ही बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं तो ऐसा नहीं है, राइट। इनका सिर्फ लार्वा बायलेटरल सिमेट्री शो करेगा, बाकी जो है वो इनकी रेडियल शो करेंगे, तो this is the wrong statement. Done. Third पे आते हैं, कह रहे हैं when any plane passing through the central axis of the body divides the organism into two identical halves. अब यहाँ पे इस स्टेटमेंट को पढ़ के ना बच्चे के मन में एक ही आंसर आएगा और वो आप लगा दो फटाफट से, है ना। फिर आपको मैं इसका ट्विस्ट बताता हूँ। लगा लिया, देखो इस सवाल में बच्चे इस लाइन को पढ़ के ना टू आइडेंटिकल हाफ्स मतलब दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, तो उसको सोच के वो बायलेटरल लगा देते हैं जल्दबाजी में। क्वेश्चन ठीक से पढ़ा है तो आंसर आपको पता होगा, लेकिन जल्दबाजी में ये मिस्टेक हो जाती है, इसलिए मैं ये सवाल लेके आया हूँ। And the correct answer for this question is going to be your radial symmetry.
Why? क्योंकि हम जानते हैं कि यार when any plane passing through the central axis, कोई भी प्लेन आप लगा दीजिए, तो if we have this kind of surface, ऐसा कोई सरफेस है तो किसी भी सरफेस से आप काट लो, ऐसे काट लो, ऐसे काट लो, ऐसे काट लो, बट सेंट्रल एक्सिस से पास होना चाहिए। तो जो दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा होगा वो दोनों पार्ट सेम होने वाले हैं। और what do we call this kind of symmetry? We call this as a radial symmetry, not bilateral. Because bilateral में क्या होता है कि सेंट, अ, बीच में से डिवाइड करके दो इक्वल हाफ्स बनते हैं, तो that basically creates a bilateral symmetry. Okay, but यहाँ लिखा हुआ है एनी प्लेन, एनी प्लेन जो है वो उसमें नहीं होता, किसमें? बायलेटरल में नहीं होता है। फाइन, क्वेश्चन नंबर किस पे आते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। कह रहा है following organisms is triploblastic, bilateral symmetrical and marine, represents through the respire through the gills. तो गिल्स से रेस्पिरेशन करेंगे। इसके अलावा मैराइन है, बायलेटरल सिमेट्रिकल और ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो अगर ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात कर रहा है तो इसमें एनीवेज पॉरीफेरा तो नहीं आ सकता, सिलेंट्रेटा भी नहीं आ सकता, एंड टीनोफोरा भी नहीं आ सकता, बिकॉज एनीवेज ये तीनों क्या है, ये तो आपके डिप्लोब्लास्टिक है। फाइन, बाकी आप चेक कर लीजिए। तो अगर बात की जाए इकाइनस, इकाइनस किससे बिलोंग करता है? इकाइनस जो है ये बिलोंग करता है आपके, मैं अलग से लिख देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा वरना। तो बात करें इकाइरस के बारे में, इकाइनस, इकाइनस बेसिकली बिलोंग करता है आपके इकाइनोडर्म से, जिसे आप सी अर्चन्स भी कहते हो। Echinus is sea urchins and that belongs to the phylum that is echinoderms. Fine, second example की बात करें तो दिया हुआ है आपको Hirudinaria, Hirudinaria that's you can say it belongs to the category of your annelids, ठीक है, ये एनालिडा में आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं किसके बारे में, Balanoglossus. Now this is important, जो आपके बेलेनोग्लोसस है ना, दे आर द वन जो कौन से फाइलम से बिलोंग करते हैं, they from they belongs to the phylum of hemichordates, hemichordate. इन्हीं से मिलते जुलते ना कुछ और नाम भी है, जैसे आप जानते हैं प्लूरोब्रैकिया, बेलेंग्लोसस, ब्रैंकियोस्टोमा, तो ये सेम सेम से लगते हैं, तो आप याद रखना कि कौन किसकी बाउंड्री क्या है। तो ये जो है ना, ये Balanoglossus belongs to the Hemichordata, और इनके पास जो है ना ये रेस्पिरेशन करते हैं गिल्स की मदद से, सो दे रेस्पायर बाय गिल्स। तो ये वह है जो, आ, रेस्पायर करते हैं गिल्स से। इनके पास एक्सक्रीशन के लिए क्या होते हैं, so for excretion they have proboscis glands, proboscis glands इनके पास पाए जाते हैं। और इनके बारे में और स्पेशल बात क्या है कि इनकी बॉडी जो है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होती है, अनसेगमेंटेड होते हैं ये, है ना, दे आर अनसेगमेंटेड, और स्पेशल बात इनके बारे में कुछ है क्या और मुझे अब एकदम से क्लिक नहीं कर रही है माइंड में, but these are the special points. बाकी हम बात कर सकते हैं, आंसर हमारा निकल चुका है। तो बैलेंग्लोसस जो है ये है जो गिल्स के थ्रू रेस्पायर करते हैं। इकाइनोडर्म्स में गिल्स नहीं होते, ये बॉडी सरफेस से करने वाले हैं। एनीवेज हिरुडिनेरिया जो होता है इसके पास भी गिल्स नहीं होंगे, इसके पास बुक लंग्स या ऐसा कुछ होगा। फाइसेलिया जो है ये बिलोंग करता है कौन से फाइलम से? तो फाइसेलिया जो है ये बिलोंग करता है, it belongs to the phylum of Coelenterata या नाइडेरिया, जिसे आप पोर्टुगीज ऑफ मैन वॉर भी कहते हो। तो these are the Physalia one and that's the correct answer. आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, होपफुली कोई डाउट नहीं होगा इसमें। स्टिल कोई किसी प्रकार का डाउट आता है तो you can still comment me on like you know comment section, that's always available for you. Next कह रहे थे phenomenon of metagenesis occur in, तो इन चारों में से किस में आपको मेटाजेनेसिस देखने को मिल जाएगा, राइट। ये का सवाल तो ईजी है, मगर इसमें मान लो अगर ऑप्शंस को चेंज कर दे रहा है, है ना, ऑप्शन से मैं आपको मान लो ऑरेलिया दे दिया जाए, है ना, ओबेलिया तो है ही ऑप्शंस में, इसके अलावा कुछ और एग्जाम्पल्स और दे दिए जाए तो ये क्वेश्चन अच्छा बन सकता है। But as of now I think आपको इसका आंसर पता होगा and let's make it together. The correct answer for this question is going to be option number B which is Obelia. अब ओबेलिया जो है आप जानते हैं इसमें क्या होता है, इसमें आपके पास दो फॉर्म्स आती हैं, एक होती है polyp that converts into medusa by what, asexual reproduction, और मेड्यूसा पॉलिप में वापस बनती है बाय सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और ये एग्जाम्पल जो है ये पॉलिप से मेड्यूसा, मेड्यूसा से पॉलिप, ये किसमें दिया हुआ है हमें, ओबेलिया के अंदर दिया हुआ है। और ओबेलिया है कि आपकी, ये है आपकी मून जेली, ठीक है, ये है आपकी moon jelly. Fine, so option number C is the correct answer for this question. आते हैं सिक्स क्वेश्चन पे, करिए खुद से attempt, give some time to yourself और लगाते हैं क्या होगा इसका answer. Which of the following organisms is correctly match with its common name. Common name के साथ इनमें से कौन है जो सही से मैच होगा? ऑरेलिया, अडेम्सिया एंड साइक्लोस्टोमा या फिर एफ्लिप्सिया। देखें आंसर, होपफुली आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं इसका। सॉल्यूशन की बात करें तो जो ऑरेलिया है क्या उसे आप कॉम जेली कहते हैं? नहीं, कॉम जेली जो होती है ये आप जानते हैं, ये आप प्लूरोब्रैकिया को कहते हो, right. So we have a example here, Pleurobrachia, Pleurobrachia, ठीक है। तो प्लूरोब्रैकिया जो है ये एग्जाम्पल में आएगा। बाकी एडेम्सिया जो है कि आपका सीनेमोन होता है, यस, एडेम्सिया जो है वो आपका सी एनेमोन है and that belongs to the phylum that is Cnidaria. तो ये नाइडेरिया फाइलम से बिलोंग करता है and that is an example. Next करा है एनसाइक्लोस्टोमा को आप क्या पिन वॉर्म कहते हो? नहीं, हम इसको एनसाइक्लोस्टोमा को हुक वॉर्म कहते हैं, पिन वॉर्म नहीं कहते। So it's called as hook worm.
फाइन। और नेक्स्ट कह रहा है कि जो एप्लाइसिया है क्या वो सी माउस है? नहीं, ये भी आपका गलत ऑप्शन है, तो आप कह सकते हैं B is the correct answer. Seven देखो, अटेम्प्ट इट बाय योरसेल्फ। देखिए देखो सवाल अच्छे हैं इस, इस चैप्टर में, बस इतना सा है कि आपको अगर एग्जाम्पल्स अच्छे से याद है। अब देखो अगर आप मेरे से पूछो कि सर ये चैप्टर तो पूरे महीने का चैप्टर है, इसे अभी कैसे कंप्लीट करें अगर हमने अभी स्टार्ट किया है इसको, तो स्टार्ट किया है तो, तो एनीवेज नहीं होने वाला, मतलब इट डिपेंड्स ऑन यू, है ना। आ, बाकी हाँ, अगर आपने पहले एक बार पढ़ रखा है, बहुत पहले पढ़ा था, आपके पास नोट्स तैयार हैं आपके, तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें से एग्जाम्पल्स मोस्टली याद कर सकते हैं। आप इसके अंदर से जो स्पेशल फीचर्स हैं, हर फाइलम के स्पेशल फीचर्स याद कर सकते हैं। हर फाइलम में जो जनरल फीचर्स हैं, लाइक सिमेट्री क्या होगी, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, डिप्लोब्लास्टिक है, सिलोमेट कैसा है, सिलोम है या एबसेंट है, सेगमेंटेशन है या नहीं है, ये जो जनरल फीचर्स हैं वो याद कर लीजिए। जनरल फीचर्स, स्पेशल फीचर, जैसे पॉलीफेरा में क्या होता है, आपका कैनाल सिस्टम होता है, है ना। इकाइनोडर्म्स में क्या होता है, वेस्कुलर सिस्टम होता है। नाइडेरिया में क्या होता है, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो स्पेशल फीचर्स, जनरल कैरेक्टर्स, इसके अलावा एग्जाम्पल्स, ये तीन चीज़ तो एनीवेज याद कर लीजिए, तो आई थिंक काम चल जाएगा आपका, राइट। आते हैं वापस इस पर, और तो कह रहे हैं given below four statements are about Aschelminthes. तो चार स्टेटमेंट्स एस्केहेलमिन्थीस के बारे में है, बताओ कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं वो करेक्ट हैं, कौन सी गलत है। लगाइए, देखें साथ में। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं भाई, एनिमल देख के आए हैं तो सॉल्यूशन देखते हैं। कह रहे हैं they are bilateral, symmetrical and triploblastic. Bilateral है, सिमेट्रिकल है आ, और कह सकते हो कि ट्रिप्लोब्लास्टिक। ओके, तो एस्केहेलमिन्थीस जो होते हैं बायलेटरल तो होते ही है, साथ में ट्रिप्लोब्लास्टिक भी होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट, एस्केहेलमिन्थीस क्या डाइशियस होते हैं? यस, हम जानते हैं कि एस्केहेलमिन्थीस जो है, सॉरी एनालिड्स जो होते हैं, सॉरी या एस्केहेलमिन्थीस एंड एनालिड्स, तो अगर बात की जाए दे आर ऑल्सो डाइशियस, बिल्कुल सही है। इसमें से हम जानते हैं कि हमारे पास जो बॉडी होती है ना वो कैसी कैसी हो सकती है, मेल की और फीमेल की, मेल और फीमेल, जहाँ पे से फीमेल क्या होती है, लॉन्ग होती है, लॉन्गर, दिस इज शॉर्टर, है ना। इसमें क्या होता है, मेल्स के अंदर जो टेल है वो कर्व होती है और इसमें टेल कैसी होती है, स्ट्रेट स्ट्रेट होती है। इसके अलावा बात करें इनके पोर्ट्स के बारे में, तो इसमें क्या होते हैं, इसमें सीटाएं पाए जाते हैं फॉर लोकोमोशन, इसमें सीटाएं नहीं होते हैं। इसके अंदर तीन ओपनिंग्स होती हैं सिर्फ बॉडी के अंदर, और इसके अंदर आपको चार ओपनिंग्स देखने को मिल जाएंगी। ये डिफरेंस है फीमेल और मेल में, मतलब सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म आपको देखने को मिल जाएगा इजीली। फाइन, तो ये बात भी सही है, डाइशियस होते हैं, मतलब दो अलग अलग बॉडी होगी इनके पास, मेल अलग है फीमेल अलग है। ऑल प्लांट्स एंड एनिमल्स जो हैं क्या ये पैरासाइट है? No, this is not correct, क्योंकि कुछ हमारे पास फ्री लिविंग भी होंगे। और इसके अलावा कह रहा है दे आर एसिलोमेट, नहीं, हम जानते हैं कि जो एस्केहेलमिन्थीस है वो कैसे होते हैं, सीडोसिलोमेट होते हैं।
सीडो सिलोमेट होते हैं। फाइन, तो हम कह सकते हैं कि ए और बी जो है वो सही है, बाकी सारे ऑप्शन जो हैं गलत हैं, and that's how we made the correct answer. चल नेक्स्ट पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 8 देखो, है ना। खुद से ऑनेस्टली सवाल लगाना है बिकॉज ऑनेस्टी आपके साथ ही हो सकती है। अब कोई और सामने बैठा तो है नहीं कि आप क्लास में बैठे हो, कोई आप पे नज़र रख रहा है, it just you are the one. तो खुद से ऑनेस्टली आंसर मैच कीजिए, फिर मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। चलिए, कह रहा है कॉर्डेट्स जो हैं during the embryonic development the notochord is. तो नोटोकॉर्ड की अगर बात आ रही है तो हम जानते हैं नोटोकॉर्ड की बात जब भी आएगी तो सर हमने तो बस एक ही चीज़ याद करी है कि वो कैसी होती है, मीजोडर्मल ओरिजिन की होती है, मीजोडर्मल ओरिजिन की होती है। ऐसा कुछ दिया हुआ है कि क्वेश्चन के अंदर? देखो मीजोडर्मल में आपको दो, दो ऑप्शंस दिए हुए हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। अब बात कर रहे हैं कॉर्डेट्स के बारे में, तो कॉर्डेट्स में आप जानते हो जब हम नोटोकॉर्ड की बात करते हैं तो वो कैसी होती है, है ना। इन कॉर्डेट्स में अगर बात करें, इन कॉर्डेटा, तो जो हमारी नोटोकॉर्ड है वो कैसी होगी? हमारी नोटोकॉर्ड जो है वो पहली बात तो डॉर्सल होगी, पीछे की तरफ होती है, और इसके अलावा होलो होगी, और इसके अलावा सिंगल होगी। तो सिंगल, डॉर्सल और होलो नर्व कॉर्ड जो है हमारे पास होती है। तो आप कह सकते हैं dorsal and mesodermal is the correct answer, option number A. हो गया सॉल्व। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 देखो, कह रहा है which of the following is a oviparous mammal. A very good question. हमारे पास कुछ ओवीपैरस मैमल्स होते हैं, मतलब कि कुछ हमारे पास क्या है, एग लेइंग मैमल्स हैं। ओवीपैरस का मतलब क्या है, we have some egg laying mammals. आपको इनमें से एग्जांपल देख के बताना है कौन सा इनमें से एग लेइंग मैमल है। ओके, अब जानते हैं एल्फस क्या होता है। एल्फस जो है ये एलिफेंट होता है, साइंटिफिक नेम ऑफ एलिफेंट। और डेल्फि-, डेल्फिनस क्या होता है, Delphinus is your dolphins, right. तो इनमें से बताओ क्या होगा आंसर। ऑर्निथोरिंकस जो है साइंटिफिक नेम क्या होता है इसका, पेरीप्लेटस, पेरीप्लेटस। ठीक है, इसका हमारे पास एक और होता है, मैं आपको बताऊंगा अभी, पहले इसका आंसर देखते हैं। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। जो ऑर्निथोरिंकस है ये आपका एग लेइंग मैमल है, हालांकि ये एक मैमल है, मैमल हमेशा विविपेरस होते हैं, but still we have some mammal, some exceptions जो कि स्टिल एग ले करते हैं, and we call them egg laying mammals. तो अगर एग लेइंग मैमल्स का एग्जाम्पल आपके सामने आए तो कुछ नाम बता रहा हूँ, उन नाम में से आपको मैच करना है, ठीक है। पहला आपको ऑप्शन में दे सकता है ऑर्निथोरिंकस, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है आपको ऑर्निथोरिंकस, तो ये क्या है, एग लेइंग मैमल है। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, पेरीप्लेटस, ठीक है। सेकंड आपसे पूछ सकता है इकिडना के बारे में। इकिडना जो है ना, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, लाइक कॉमन नेम क्या होता है, spiny ant eater, spiny ant eater, and that's also an egg laying mammal. Fine, तो यह आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 10, have a look on it. कह रहे हैं which of the following feature of bony fishes is missing in cartilaginous fishes. मतलब ऐसा कोई एक फीचर बताओ जो कि बोनी फिशेस में तो प्रेजेंट हो लेकिन कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर एब्सेंट होना चाहिए। देखें, कर लीजिए सॉल्व होगा खुद से, फिर हम साथ में देखेंगे क्या होगा इसका आंसर। मैं साइड हो जाता हूँ, है ना, सर को साइड कर दो और खुद सॉल्यूशन क्वेश्चन <laughs> देखो, लेकिन सर की ज़रूरत तो पड़ेगी, है ना। चलो देखते हैं क्या होगा इसका आंसर। तो होपफुली पेन कॉपी लेके बैठे हो, बिकॉज बेटा पेन कॉपी के बिना पढ़ाई नहीं होने वाली, है ना। मैंने कल भी कहा था, है ना, जागरण में नहीं आए हो तुम, है ना, यहाँ पे पढ़ने के लिए आए हो तो तालियाँ ना बजानी है तुम्हें, तुम्हें पेन लेके बैठना है, आंसर्स लगाने हैं, तो आंसर्स लगाओ बैठ के। जो बात है तुम्हें लग रहा है कि यार ये मेरे को नहीं पता थी या मैं भूल जाऊँगा, उसे लिख के रखो, स्टिक ऑन्स पे लिखो, दीवार पे चिपकाओ, तो जैसे पागल बनो पढ़ाई को लेके। फाइन, चलिए ऑप्शंस देखते हैं इसका। कह रहे हैं ऑपरकुलम्स या प्लेकॉइड स्केल्स, पोइकिलोथर्म्स या फिर आपके पेयर्ड फिन्स। सो यार पेयर्ड फिन्स जो, ये पेयर्ड फिन्स जो है ये तो दोनों में होते हैं, बोथ। बाकी बात करें अगर प्लेकॉइड स्केल्स के बारे में, तो प्लेकॉइड स्केल्स जो हैं किसमें होते हैं, एक होते हैं आपके साइक्लोइड स्केल्स और जिसको आप टीनोइड स्केल्स भी कहते हैं, और एक होते हैं आपके प्लेकॉइड स्केल्स। तो प्लेकॉइड स्केल्स जो होते हैं ये आपके पाए जाते हैं किसके अंदर, कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर, और ये होते हैं बोनी फिशेस के अंदर। और सवाल क्या बोल रहा है, सवाल बोल रहा है कि बताओ एक डिफरेंस बताओ, बोनी फिश के अंदर होना चाहिए उसमें नहीं होना चाहिए। तो प्लेकॉइड फिशेस तो कार्टिलेजिनस में होते हैं, तो ये तो आंसर नहीं होना चाहिए हमारा। नेक्स्ट कह रहा है कि ऑपरकुलम, तो ऑपरकुलम होता है जो कि आपके बेसिकली कवर करता है एयर बैग को या फिर आप कह सकते हो फिन्स को। तो well A is the correct answer which is only present in, only present in bony fishes. Fine, so that is a correct answer. Next पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 11 देखो, टेक योर टाइम, है ना, 30 सेकंड्स फॉर ईच क्वेश्चन। ये हमारी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि यार 30 सेकंड में हम एक सवाल लगा पाएँ ताकि एक घंटे में हम 120 सवाल को लगा पा रहे हों। तो ऐसे आपको चलना है आगे, बिकॉज ये लास्ट मंथ बचा है और NEET एग्जामिनेशन में समय हमारे पास काफ़ी कम है। तो एनीवेज अपने आप को प्रिपेयर करो, मेक योर सेल्फ हैबिचुअल। कह रहे हैं mark the correct match of the animals, animal animal animal.
and its common name. Pterogon, Ascidia, Pterophyllum या फिर मिक्साइन, इन चारों में से क्या ऑप्शन होने वाला है आपको ये बताना है। कौन सा इनमें से क्या है आपका करेक्ट मैच है एनिमल्स को लेके। तो टायरागॉन जो है क्या उसे आप डॉगफिश कहते हो? नहीं, डॉगफिश किसका नेम है? Dogfish is a common name of Scylodon. Scylodon जो फिश होती है कार्टिलेजिनस फिश है, उसका साइंटिफिक नेम है आपका डॉगफिश। और टायरागॉन की बात करें तो ये तो आपको पता है स्टिंग स्टिंग फिश होती है, ठीक है, पॉइजनस। एस्कीडिया की बात करें क्या उसे आप लेसेंटे कहते हो? नहीं, लेंसेलेट जो है ये तो आपके एम्फीऑक्सिस को कहते हो, एम्फीऑक्सिस जो बिलोंग करता है कौन से फाइलम से? They belongs to the phylum of like Chordata में आते हैं, बट कॉर्डेटा में कौन सी वाली क्लास में आते हैं? तो they falls under the category of Vertebrata और no just wait, I think cephalochordates, या सिफेलोकॉर्डेट्स जो है ना, सिफेलोकॉर्डेटा, उसके अंदर आता है साइक्लोस्टोमा। साइक्लोस्टोमा जो है ना that is basically your amphioxus, वहाँ पे हम इसका एग्जाम्पल जो है पढ़ रहे होते हैं, है ना। Jawless fishes, cephalo, no no my bad, तो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूँ, है ना, फिर मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो गया, बट नो इशू, होता रहता है, है ना। कॉर्डेट्स की बात करें तो कॉर्डेटा में अगर देखा जाए तो हमारे पास तीन कैटेगरीज होती हैं। एक होता है यूरोकॉर्डेट्स, जिन्हें आप ट्यूनिकेटा भी कहते हो। सेकेंड हमारे पास होते हैं क्या, दैट इज सिफेलोकॉर्डेट्स, सिफेलोकॉर्डेटा। और तीसरे वाले जो हैं वो आपके हैं वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा में जो आप क्लास डिवाइड करते हो वो दो आती हैं, एक आती है गिनेथा और एक आती है एगनेथा, ठीक है। बात करें यहाँ पे तो यूरोकॉर्डेट्स में तो आपके एग्जाम्पल्स आते हैं काफ़ी सारे, जैसे आपका एग्जाम्पल एस्कीडिया जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, है ना, एस्कीडिया, एस्कीडिया जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। और बात करें सेफेलोकॉर्डेट्स में, यहाँ पे आपके एग्जाम्पल्स आते हैं साइक्लो, नो, यहाँ पे आपके एग्जाम्पल्स आते हैं ये वाले एम्फिऑक्सस, एम्फिऑक्सस या जिसको आप क्या कहते हैं, जिसको आप लेंसेलेट्स भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं एगनेथा और ग्नेथा। इसमें से एगनेथा जो है इसमें एग्जाम्पल आपका एक आता है विच इज साइक्लोस्टोमा, साइक्लोस्टोमा जो कि आपकी जॉलेस फिशेस होती है। और इस जॉलेस फिशेस में आपके दो एग्जाम्पल्स आ जाते हैं, एक तो होता है पेटेरोमाइजोन और एक एग्जाम्पल आपका आता है दैट इज पेटेरोमाइजोन, और there was an example that is hagfish.
हैगफिश, ठीक है, जिसे आप मिक्साइन भी कहते हैं। लास्ट वाला एग्जाम्पल जो है ना, ये वाला, दिस इज द वन। तो और लास्ट जो अभी हम बात कर रहे हैं फिलहाल को, वो कौन सा है, एग्नेथा। तो ये तो आपको पता है, इसमें आपकी कौन आएंगी, पाइसेस आ जाएंगी और एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स, ये सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। बाकी अभी हम बात कर चुके हैं किसके, एम्फिऑक्सिस के बारे में, जो कि लैंसलेट्स होगा। तीसरा है पिटेरोफाइलम जो है, तो पिटेरोफाइलम जो है इसको आप फ्लाइंग फिश नहीं कहते हो, दिस इज रॉन्ग। पिटेरोफाइलम जो है इसको आप कॉमन नेम से जानते हो, यहाँ लिख दूँ मैं, पिटेरोफाइलम जो है इसे आप एंगल फिश के नाम से जानते हो, एंजल फिश, राइट। ये इसका कॉमन नेम है और साइंटिफिक नेम आपको पता ही है। अगर फ्लाइंग फिश की बात करें तो फ्लाइंग फिश जो है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, फ्लाइंग फिश का साइंटिफिक नेम होता है एक्सोकोइटस, एक्सोकोइटस, ठीक है, जो कि आपकी एक मैराइन बोनी फिश होती है। और ये जो है ना, ये कौन सी फिश है, ये एक्वेरियम फिश है, एक्वेरियम फिश आपको एक्वेरियम में मिल जाएगी। और ये कौन सी है, ये है आपकी marine bony fish, marine bony fish, तो इसका एग्जांपल है। और लास्ट वाला सही है आपका मिक्साइन जो है, जिसे आप हैगफिश कहते हैं, which is the part of your this one, Agnatha का पार्ट होता है वर्टिब्रेटा के। डन। तो इस सवाल मैंने थोड़ा सा डिटेल में कराया है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी रिविजन हो रखा होगा तो आप इस पूरी चार्ट को समझ पाएंगे। डन हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, question number 12, which of the following is a limbless amphibians. तो एम्फीबियंस जब हमने पढ़ा है आपके वर्टिब्रेटा में तो हमने उसकी क्लासेस पढ़ी है, है ना। तो we have the classes like Apoda is there, Chordata is there and a Apoda, Chordata, तो ये कुछ क्लासेस थी हमारे पास। बाकी आप मैच करिए क्या होगा इसका आंसर, देखें होपफुली आपने इसका आंसर मैच किया होगा। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं इसका। तो जो आपका इक्थायोपस था ना, ये इकलौता ऐसा एम्फीबियन है जो कैसा है, विच इज योर लिम्बलेस, ठीक है, लिम्बलेस है और स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, स्केल्स प्रेजेंट, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आपकी दो क्लासेस और आती हैं, so two more classes of amphibian. एक तो ये है जिसमें आप इक्थायोपस आएंगे, इसके अलावा दो क्लासेस और हैं, एक को आप कहते हो कॉर्डेटा, ये वो वाला कॉर्डेटा नहीं है, ये कॉर्डेटा है, है ना, स्पेलिंग अलग है इसकी। तो इसमें कौन आएंगे आपके, इसमें आएंगे सैलमेंडर्स, और ये कौन से हैं, ये आपके लिम्ब एम्फीबियंस हैं, जिनके पास लिम्ब होती है, लिम्ब एम्फीबियंस, ठीक है। इसमें आपके सैलमेंडर्स आते हैं, सेलमेंड्रा, ठीक है, तो ये हो गया इसका एग्जाम्पल। बाकी बात करें, एक और क्लास हमारे पास होती है सेकंड वाली, जिसे आप कहते हो एपोडा, जिसमें कौन आता है, जिसमें आपके टोड, फ्रॉग, ये सब कुछ आते हैं। और ये कैसे होते हैं, ये आपके होते हैं टेललेस, दीज आर टेललेस। तो ये कीवर्ड्स याद रखना कि आपके पास जो थायोपस है वो आपका लिम्बलेस है, ये वाले लिम्स वाले होते हैं और ये वाले जो हैं ये आपके टेललेस होते हैं। और इसमें एग्जाम्पल्स क्या आते हैं आपके, टोट्स हो गए, है ना। साइंटिफिक नेम क्या होता है, ब्यूफो ब्यूफो। और दूसरे आपके फ्रॉक्स आ जाएंगे, ठीक है, लाइक राना राना, फाइन। तो राना टाइग्रेस हो गया, ये सब कुछ आ जाएंगे इसमें, राना टाइग्रेस, फाइन। तो आंसर क्या होगा इसका, option number B is the correct answer. बाकी आपके सेलमेंडर्स जो हैं वो नहीं होगा, और प्रिस्टिस जो है ये भी नहीं होगा, प्रिस्टिस आपकी एक फिश हो जाएगी। और कोकोमेरिया जो है ये बिलोंग करता है इकाइनोडर्म के कैटेगरी से, इकाइनो डर्मेटा के अंदर आता है आपका, सी कुकुम्बर्स कहते हैं इनको, सी कुकुम्बर्स। और प्रिस्टिस जो है ये आपकी फिश हो जाएगी, है ना। डन। तो हम कह सकते हैं option number B is the correct answer, Ichthyophis. Next पे आ जाए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, कह रहा है किलोन जो है ना is commonly known as which of the following. तो किलोन जो है वो साइंटिफिक नेम किसका होता है, तो ये हमने सारे साइंटिफिक नेम पढ़े हैं। एनीवे साइंटिफिक नेम ज़्यादा इंपॉर्टेंट कहाँ पे हैं, आपके एम्फीबियंस, फिशेस, रेप्टाइल्स, मैमल्स और बर्ड्स। इन सब में जितने भी एग्जाम्पल्स आपको दिए गए हैं साइंटिफिक नेम, वो सब याद कर लीजिए, रट लीजिए अच्छे से, एक सवाल तो पक्का पक्का आपको मिल जाएगा। देखें तो किलोन जो है साइंटिफिक नेम किसका होता है, टर्टल का होता है, ठीक है, टर्टल। बाकी सर टर्टल और टर्टोइज में डिफरेंस क्या है, तो यार ये काफ़ी बच्चों का सवाल होता है। टर्टो टर्टोइज और टर्टल में डिफरेंस ये होता है कि यार जो टर्टल होते हैं ना ये पानी के अंदर रहते हैं, टर्टोइज जो हैं ये आपके ज़मीन पे ज़्यादातर आपको मिलेंगे। आ, जो टर्टो टर्टल्स होते हैं जो पानी के अंदर रहते हैं उनके पास जो फीट्स होंगे ना, उनके फीट्स के बीच में, टोज के बीच में क्या होगा, वेब लाइक स्ट्रक्चर होगा, ताकि वो स्विमिंग ईजिली कर पाएँ। तीसरा, इनका हैबिटेट डिफरेंट होता है। टर्टल जो है ये ऑमनीवोरस होते हैं और ये हमें जनरली कैसे होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं। साइज़ का भी फ़र्क होता है, तो एनवायरनमेंट, साइज़, हैबिटेट, खाना क्या खाना है, इन सब का फ़र्क होता है। फाइन। बाकी हाँ, फैमिली सेम है दोनों की, कॉमन चीज़ क्या है दोनों की, फैमिली सेम है, बाकी क्लास, ऑर्डर ये सब कुछ डिफरेंट होगा, और क्लास या ऑर्डर डिफरेंट है, ऑर्डर एंड क्लास डिफरेंट। और इसके अलावा क्या पॉइंट है, हम जानते हैं कि ये जो होते हैं ये जो होते हैं टर्टल जो है ये जनरली कैसे होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, एक्वेटिक। और टर्टल्स जो होते हैं जनरली कैसे होते हैं, लैंड पे आपको मिलेंगे, लैंड ड्वेलर्स, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो ये जो है ये ऑमनीवोरस होते हैं, ये हर्बीवोरस होते हैं। इसके अलावा ये जो है ना आपके टर्टल्स, ये इनके पास वेब फीट होते हैं, वेब्ड फीट, ठीक है। हैबिटेट का फ़र्क होता है इनका अलावा, साइज का फ़र्क होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये कह सकते हैं। और बाकी आंसर क्या होगा हमारा, जो किलियन है ये साइंटिफिक नेम है किसका, आपके टर्टल्स का। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 देखो, कह रहे हैं which of the following animal is cold blooded but having the four chamber heart. Cold blooded होना चाहिए लेकिन फोर चैम्बर होना चाहिए। तो हम जानते हैं फोर चैम्बर के हमारे पास सिर्फ तीन ही एग्जाम्पल हैं, याद करो क्या है और आंसर लगाओ पहले, फिर करेंगे हमारा सॉल्यूशंस का, राइट। चलिए देखते हैं। तो बात करें सॉल्यूशन के बारे में तो आंसर क्या होगा हमारा, हम जानते हैं कि जो फोर चैम्बर हार्ट है ना वो सिर्फ तीन के पास होता है, है ना। सबसे पहले जो है वो है आपके mammals, yes we are the one superior stupid humans. Second हमारे पास है कौन, जो एव्स होते हैं दैट इज बर्ड्स, उनके पास भी फोर चैम्बर हार्ट है। एम, रेप्टाइल्स के पास होता है, लेकिन कौन से रेप्टाइल्स, सिर्फ क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल जो है ना, वैसे सारे एम्फी, रेप्टाइल्स में क्या होगा, थ्री चैम्बर होगा एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, एलिगेटर, घड़ियाल, इन सब के पास, ठीक है। तो इनके पास होगा आपके पास कैसा फोर चैम्बर, और यही है वो जो कोल्ड ब्लडेड है। बाकी दोनों कैसे हैं आपके, होम्योथर्म्स है, होम्यो थर्मल है, लेकिन ये अकेले ऐसे हैं जो कि पोइकिलोथर्मल्स हैं, पोइकिलोथर्म्स या कोल्ड ब्लडेड। तो सवाल में फोर चैम्बर तो पूछा ही है, लेकिन साथ साथ उसने कोल्ड ब्लडेड भी कहा है, तो हम कहेंगे option number C is the only correct answer. Otherwise four chamber जो है वो आपके इनके पास भी होता है, ऑर्निथोरिंकस जो कि मैमल्स हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखो, कह रहे हैं सेल्पा डोलियोलम जो है ये कौन सी फाइलम से बिलोंग करते हैं, आपको ये बताना है, या आई थिंक ये पूछ रहा है कि हाँ कौन से फाइलम से बिलोंग करते हैं। देखें, चलिए अच्छा सवाल है, एग्जाम्पल बेस्ड सवाल है, ऐसे सवाल आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो ये आपको सवाल एनीवेज अच्छे से याद रखना है। नहीं याद है तो इसको स्टिक ऑन पे लिख लो और रोज़ एक बार इसको नज़र ज़रूर मार लेना। आइए सॉल्यूशन की बात करते हैं। सेल्पा डोलियोलम, तो बात की जाए सेल्पा डोलियोलम के बारे में तो ये एग्जाम्पल हमने पढ़े हैं कहाँ पे, कहाँ किसके अंदर, यूरोकॉर्डेट्स में, यूरोकॉर्डेटा जो कि आपकी एक क्लास है किसकी, this is the class of your chordates, class of chordate.
है ना, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा। तो इसमें अगर हम बात करें यूरोकॉर्डेट्स में, यहाँ पे एग्जाम्पल्स हम पढ़ते हैं कौन कौन से, एस ओ डी ए, चार एग्जाम्पल्स हम पढ़ते हैं। पहला आपका आएगा which is your Salpa, second Oikopleura, तीसरा डी से डोलियोलम और ए से आपका एस्कीडिया। तो चार एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे पढ़ते हैं। और सेल्पा जो है और डोलियोलम जो है ये एग्जाम्पल है किसके आपके, these are the examples of Tunicata which is the another name of this urochordates. इसको आप ट्यूनिकेटा भी कहते हैं, है ना। इनके अंदर जो आपकी नोटोकॉर्ड है वो कहाँ पाई जाती है, larva of the tail, tail of larva. तो इनके अंदर जो नोटोकॉर्ड है only present in tail of larva. ये इनका स्पेशल फीचर है जो आपको याद रखना है, जो इनको डिफरेंट बनाता है सिफेलोकॉर्डेट से और वर्टिब्रेटा से। Fine, so this is the correct answer. आते हैं नेक्स्ट सवाल पे, ट्यूनिकेटा हमारा सही आंसर हो गया। नेक्स्ट 16 देखो, पढ़ो खुद से, डायरेक्ट बेस सवाल है, है ना। आपसे पूछ रहा है कि जो ऑस्ट्रिच है वो साइंटिफिक नेम क्या है उसका, हो गया। चलो देखो, साइंटिफिक नेम जो है स्ट्रुतियो है, this is the scientific name of your ostrich. इसके अलावा बात की जाए किसके बारे में, नियोफ्रॉन, तो इसे आप वल्चर्स कहते हैं, ठीक है, ये वल्चर का साइंटिफिक नेम है। और पैवो की बात करें, पैवो पिकॉक का नेम है, ठीक है, पैवो पिकॉक का ही है क्या, पैवो और पिस्टैकुला, पिस्टैकुला आई थिंक पीजन का था क्या, आई थिंक यस। तो pavo is for peacock and Aptenodytes जो है this is nothing but for your penguins, this is for penguins. Fine. तो एनीवेज बाकी तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें जो मेन याद रखना है वो क्या होने वाला है, that is going to be your ostrich which is your Struthio. Fine, question number 17 पे आ जाओ। कह रहा है साइक्लोस्टोमा जो है ये इनमें से कौन सा फीचर एग्जिबिट करते हैं। तो साइक्लोस्टोमा कौन थे, देखो मैंने पीछे से कहा आपको, पहले क्वेश्चन खुद से अटेम्प्ट कर लो एक बार, देखें, चलो पीछे आते हैं। तो कह रहा है ये देखो पूरी कैटेगरी है, इस कैटेगरी में वर्टिब्रेटा में दो आए थे, एक गिनेथा और गिनेथा। इसमें से जो एक गिनेथा है which is your going to be, एक तरीके से जॉलेस फिशेस जो होती हैं वो इसमें आती है, दिस इज एन, ओके, एक गिनेथा। तो जो आपकी जॉलेस फिशेस आती हैं वो इसमें आती हैं साइक्लोस्टोमा के अंदर, सो जॉलेस फिशेस, ठीक है। सकोरियल हैबिट होता है इनके पास, ये सक करती हैं ब्लड को, एक्टोपैरासाइट होती है नेचर में, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। वापस सवाल पर अगर आया जाए तो हम कह सकते हैं कि साइक्लोस्टोम जो है इनका एक स्पेशल फीचर ये है कि यार ये रहती तो मैराइन है, मतलब पानी में रहेंगी, मैराइन होंगी, मैराइन हैबिटेट, लेकिन ये ना स्पॉनिंग शो करती हैं। स्पॉनिंग मतलब कि ये मैराइन वाटर से फ्रेश वाटर में जाएंगी, अंडे देंगी, वापस आ जाएंगी। तो दे बेसिकली ये मैराइन वाटर में स्टे करती हैं और माइग्रेट करती हैं फ्रेश वाटर में फॉर स्पॉनिंग, मीन्स एगलिंग। तो एगलिंग के ये के लिए ये फ्रेश वाटर में जाती है और वहाँ पे अपने अंडे दे के आ जाती है वापस। नेक्स्ट पे आ जाएं, क्वेश्चन नंबर 18, बताइए क्या होगा आंसर। सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे। कह रहा है क्रोकोडाइल एंड ये ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, है ना, इट्स अ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एक अच्छा सवाल भी है, तो ध्यान से लगाना इसको। कह रहा है क्रोकोडाइल और पेंगुइन जो है ये सिमिलर है, जैसे कि वेल और डॉग्स। तो क्रोकोडाइल जो है वेल के साथ है, पेंगुइन जो है डॉग फिश के साथ है विच इज स्काइलोडॉन। तो कौन सा फीचर आपको बताना है इनमें से मैच कर रहा है। तो anyways crocodile, penguin, whale, dogs, इन चारों को आप देखो, नोटिस करो और कौन सा फीचर्स इन चारों से मैच कर रहा है आपको ये बताना है। Possesses a solid single uh, nervous system, तो यार सॉलिड सिंगल ये सब किसके फीचर्स हैं, ये आपके नॉन कॉर्डेट्स के फीचर हैं, नॉन कॉर्डेटा। तो, तो एनीवेज आंसर नहीं होगा, ये तो रॉन्ग हो जाएगा। फाइन। नेक्स्ट कह रहा है कि एग लेइंग जो होता है, तो आपको लगता है कि वेल जो है वो एग लेइंग है, नहीं, वेल एग लेइंग नहीं है, तो ये भी गलत है, बिकॉज वेल जो होती है वो क्या करती है, वेल तो मैमल है, मीन्स ये बेसिकली यंग वन को जन्म देती है, है ना, give birth to young one. Next देखो, कह रहा है possesses the bony skeleton and have gill slits at some stages. तो बोनी स्केलेटन जो है आप जानते हैं, ये जो आपके पास वेल है अगेन वो इसमें नहीं आएगी। डॉग फिश जो है उसके पास क्या होता है, कार्टिलेजिनस स्केलेटन होता है, तो ये भी गलत है बिकॉज डॉग फिश जो होती है वो क्या होती है, it exhibits cartilaginous skeleton. Fine, तो ये भी गलत हो गया। और लास्ट बात करते हैं have gill slits at some stages, because ये सारे क्या है, ये सब वर्टिब्रेट्स हैं, और अगर वर्टिब्रेटा में हम जानते हैं क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है कि इन सब के पास कभी ना कभी पूरी लाइफ साइकिल में एक ना एक बार तो गिल स्लिट्स रहते हैं। जैसे मैमल्स हैं, हमारी बात करें कि हमारे पास गिल्स हैं क्या, नहीं है, हमारे पास लंग्स हैं प्रॉपरली, लेकिन हमारे जो एम्ब्रियो था ना उसमें इस जगह पे हमारे पास गिल स्लिट्स प्रेजेंट थी। मान लो बचपन से लेके फिर वो डिजनरेट हो जाते हैं, अगर वो डिजनरेट नहीं होते और अभी तक परसिस्ट करते तो वो उनकी लोकेशन क्या होती, तो लोकेशन यहाँ कहीं होते वो गर्दन के पास। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं option number D is the correct answer. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 19। लगाइए खुद से एक बार, करें साथ में सॉल्व। तो कह रहा है which is universal for sponges. Sponges के बारे में कौन सी बात यूनिवर्सल है, हमेशा सही रहती है। पहला मैराइन है, कैलकेरियस स्पिक्यूल्स है, रेडियल सिमेट्री है, या फिर हाई पावर ऑफ रीजनरेशन है। तो हम जानते हैं कि यार मैराइन होना एक यूनिवर्सल फीचर नहीं है। यूनिवर्सल मतलब without any exception, universal means without even a single exception, without even a single exception.
फाइन। तो बात की जाए तो आपके पास क्या ये मैराइन होते हैं? यस सर, ये मैराइन होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट, एक्सेप्ट स्पॉन्जिला, बिकॉज स्पॉन्जिला क्या है आपका? फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है। कैलकेरियस क्या सबके पास कैलकेरियस स्पिक्यूल्स होते हैं? नहीं, आप जानते हैं कुछ के पास लाइमी स्पिक्यूल्स भी होते हैं, किसी के पास, आ, सिलिकॉन के स्पिक्यूल्स भी होते हैं, है ना। तो स्किप्यूल्स, स्पिक्यूल्स जो हैं अदर देन दिस कौन कौन से हो सकते हैं? सिलिका के भी हो सकते हैं, सिलिकॉन कैलकेरियस भी हो सकते हैं, ठीक है, सिलिका, कैलकेरियस और स्पॉन्जी स्पिक्यूल्स भी हो सकते हैं, स्पॉन्जिन के बने हुए स्पॉन्जिन फाइबर्स भी हो सकते हैं, राइट। तो यूनिवर्सल नहीं है एनीवेज। रेडियल सिमेट्री तो हम जानते हैं रेडियल सिमेट्री भी यूनिवर्सल फीचर नहीं होगा बिकॉज इसका भी एक्सेप्शन है, और इसका एक्सेप्शन क्या है? ल्यूकोसोलेनिया, ल्यूकोसोलेनिया जो कि क्या है आपका रेडियल सिमेट्री शो करता है, जो कि रेडियल सिमेट्री शो करता है। लास्ट कह रहा है हाई पावर ऑफ रीजनरेशन। हाँ, जितने भी आपके स्पॉन्ज होंगे उन सबके पास हाई पावर ऑफ रीजनरेशन होती है, बिकॉज इसमें क्या है, बस सेल्स ना अरेंज हो रखी है। एक स्पॉन्ज रखा है, उसे आप लात मारो, उसकी सेल्स बिखर जाएंगी, वापस आके जुड़ जाएंगी। तो it's like that kind of feature they have, right. Next पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 20, कह रहा है विच इज अनरिलेटेड। इन चारों में से कौन सा वाला इन मतलब ऑड वन है, आपको ये बताना है। Which of the following is odd one? Sea cucumber, sea star, sea urchins या सी स्क्विड्स। तो इनके साइंटिफिक नेम थोड़ा सा पढ़ लें क्या? सी स्क्विड्स को क्या कहते हैं हम? लॉलीगो। सी स्टार क्या है? Star fish, which is nothing but Astroidea, right. Sea cucumber क्या है आपके? Sea urchins, sorry, sea cucumber is your Cucumaria, Cucumaria, right. और सी अर्चिन्स कौन है आपके? सी अर्चिन्स में आपके आ जाएंगे which is your sea urchins आपके इकाइनस। सो सी इकाइन, इकाइनस जो है वो कौन है आपके? सी अर्चिन्स होते हैं। डन। तो सारे आप देख लीजिए इनमें से कौन सा ऑड है। तो आप जानते हैं कि जो लिलीगो है वो ऑड होगा, बाकी सी अर्चिन, स्टार फिश और आपके जो कुकुम्बर्स हैं they all belongs to the category of echinoderms, echinoderm. और बात करें अगर सी स्क्विड्स के बारे में तो ये बिलोंग करता है कौन सी कैटेगरी से? मोलस्का। मोलस्का में भी कौन सा? सिफेलोपोडेट्स, सिफेलोपोडा, क्लास से ये बिलोंग करता है, and that is why this is the odd one. Done. Next 21 देखो, कह रहे हैं एंटेरोसिलोम जो है इनवर्टिब्रेट्स में वो उनमें से क्या एग्जाम्पल होगा। तो कौन से इनमें से एंटेरोसिलोम है? तो हम जानते हैं कि जो सिलोमेट होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, सीडोसिलोमेट होते हैं और एसिलोमेट होते हैं और यूसिलोमेट होते हैं। तो जो ट्रू सिलोम वाले होते हैं उसमें दो कैटेगरीज आती हैं, शाइजोसिलोम और एंटेरोसिलोम, राइट। तो आपके जो यूसिलोमेट है उसमें आपकी दो कैटेगरीज हैं, एक है शाइजोसिलोम और एक है आपके एंटेरोसिलोम, एंटेरोसिलोम। इसमें क्या होता है, जो एंटेरोसिलोमेट है ना, जो एंटेरोसिलोमेट है इसमें जो गट वॉल है ना वहां से अराइज होगी आपकी मीजोडर्म। सो गट वॉल से अराइज होगी और यहाँ पे क्या होता है, स्प्लिट हो जाती है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो मीजोडर्म है वो स्प्लिट होती है, मीजोडर्म स्प्लिट, और यहाँ पे क्या है, mesoderm arise from gut wall, ठीक है। तो ये डिफरेंस है इनमें। और एग्जांपल्स की बात करें तो लास्ट के तीन फाइलम जो है वो यहाँ पे आ जाएंगे, फ्रॉम इकाइनोडम, इकाइनोडम, उसके अलावा hemichordates, Hemichordata and Chordata, they are this one, ठीक है। और यहाँ पे एग्जांपल्स आपके आ जाएंगे, that is your annelids, Arthropoda, annelid, Arthropoda and Mollusca. Fine, so these are the examples there. आप कह सकते हैं कि कौन सा मैच करेगा आपके एंटेरोसिलोम्स के साथ, तो उसमें आएंगे आपके इकाइनोडर्म्स। फाइन, ट्वेंटी सेकेंड देखो, रीड बाय योरसेल्फ। हर सवाल का मैं सॉल्यूशन आपको लिखवा रहा हूँ ताकि आपको चैप्टर भी रिवाइज हो जाए साथ साथ में, और जो भी आप बातें आपको भूल गए हैं वो आप साथ में स्टिकॉन्स में लिखते हुए चलें, एक्सपेक्टिंग द सेम कि आप भी इतनी ही मेहनत कर रहे होंगे। आर्थ्रोपॉड्स जो हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है इन चारों में से आपको बताना है, तो आप खुद से एक बार देख लीजिए, फिर साथ में सॉल्यूशन देखेंगे इसका। कर लिया, चलिए सॉल्यूशन की बात करते हैं। सॉल्यूशन देखा जाए तो हम कह सकते हैं exoskeleton, metameric segmentation, joint appendages, ये जो है ये स्पेशल फीचर्स हैं किसके, आपके आर्थ्रोपॉड्स के। इसके अलावा आप जानते हैं एब्डोमिनल अपेंडेजेस नहीं होते हैं, है ना। बायलेटरल सिमेट्री होती है, मगर पेयर ऑफ विंग्स क्या सब में होते हैं? नहीं होते, not in all, not in all, right. इसके अलावा बात करें एसिलोमेट, तो नहीं, हम जानते हैं जो आपके आर्थ्रोपॉड्स हैं वो कैसे होते हैं, यूसिलोमेट होते हैं, they are eucoelomate. Fine, that is why option number D is the correct answer. 24 देखो, सॉरी 23 है ना आई थिंक।
ट्वेंटी थर्ड कह रहा है रेडियल सिमेट्री अकर्स इन, इन चारों में से रेडियल सिमेट्री इनमें से किस में पाई जाती है आपको ये बताना है। तो देखो रेडियल सिमेट्री जो है वो आपके बहुत लोअर वाले लाइक पॉलीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, इन तीनों में ही पाई जाती है। इसके अलावा बाकी में आपकी क्या आएगी bilateral symmetry except one more which is echinoderms. Echinoderms का जो, अ, बेसिकली लार्वा है ना उसमें बायलेटरल होगी और एडल्ट में कैसी होती है, रेडियल होती है। फाइन। सो रेडियल सिमेट्री में एक तो आपका इकाइनोडर्म्स आ सकते हैं, ठीक है, बाकी पॉलीफेरा सिलेंट्रेटा दिया हुआ है आपके पास, और सिलेंट्रेटा प्लेटीहेलमिन्थीस, तो प्लेटीहेलमिन्थीस में तो नहीं होगा, मोलस्का में नहीं होगा, इकाइनोडर्म्स में भी मेंशन नहीं किया कि एडल्ट है या फिर आपका लार्वा है, तो इसलिए हम इसे भी कंसिडर ना करते हुए हम ऑप्शन नंबर ए सही लगा देंगे। तो ऑप्शन नंबर ए पॉलीफेरा में, अच्छा पॉलीफेरा तो वैसे भी आपके एसिमेट्रिकल होते हैं ना, so most of the Porifera are what, asymmetrical, ठीक है। एक ही तो एग्जांपल है आपका जो रेडियल सिमेट्री है विच इज योर ल्यूकोसोलेनिया, बाकी सब तो आपके कैसे हैं, एसिमेट्रिकल, तो इसको हम मेजरली एसिमेट्रिकल मानेंगे। बाकी हाँ सिलेंट्रेटा और इकाइनोडर्म्स जो होते हैं, इकाइनोडर्म्स का कौन, इकाइनोडर्म्स का जो लार्वा है वो तो बायलेटरल शो करेगा, लेकिन जो इसका, अ, एडल्ट है वो आपका रेडियल शो करेगा। और जब तक कि वो सवाल बोल नहीं रहा लार्वा के बारे में तब तक हम अज्यूम करेंगे कि यार वो एडल्ट की ही बात कर रहा है। That is why option number B is the correct answer for this. Done. Twenty fourth पे आ जाओ, पढ़ो खुद से एक बार इसको, read it by yourself. Which of the following is a match set of phylum and its three examples. तो इनमें से कौन सा वाला है जो कि मैचिंग सही मैच हो रखा है? तो इज दिस योर प्लेटीहेलमिन्थीस जो है, प्लेनेरिया, शाइजोस, सिस्टोसोमा और एंटेरोबाइलस। एंटेरोबाइलस जो है ये रॉन्ग है, ये प्लेटीहेलमिन्थीस का मेंबर नहीं होता है ना। बाकी शिस्टोसोमा कौन है, ये आपका ब्लड फ्लूइक होता है, ब्लड फ्लूइक वॉर्म है ना, ऐसे हमने पढ़ा है liver fluke worm which is your Fasciola hepatica, ठीक है। नेक्स्ट मोलस्क की बात करें तो लॉलीगो सही है, टॉर्पीडो सही है, ऑक्टोपस सही है, तीनों सही है। पॉलीफेरा में स्पॉन्जुला सही है, यूप्लेक्टेला सही है, लेकिन पेनिटुला जो है ये किसका पार्ट है? Pennatula is like sea pen, sea pen and that's a member of your Cnidaria. Fine, ये नाइडेरिया का मेंबर है। लास्ट करा है नाइडेरिया जो है लोकस्ट, फाइसेलिया और ऑरेलिया, तीन है यहाँ पे आपको। तो इसमें से नाइडेरिया में आपको पता है लोकस्ट नहीं आता, लोकस्ट नहीं आएगा, तो हम कह सकते हैं B is the correct answer. Next 25, last के पांच सवाल बचे हैं, छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना है। लास्ट तक जो टिका हुआ है ना, just make a smile in the comment section, I got to know क्या कितने बच्चे जो हैं लास्ट तक टिके हुए हैं। Polyp phases is absent in, तो पॉलिप फेज जो है वो इनमें से, आ, किस में एब्सेंट होता है? हाइड्रा के अंदर, फाइसेलिया के अंदर, ऑरेलिया के अंदर या ओबेलिया के अंदर। तो polyp phase, polyp medusa, polyp is like a sessile, सॉरी सेसाइल होती है, और जो मेड्यूसा है वो आपकी फ्लोटिंग वाली फॉर्म होती है, स्विमिंग फॉर्म होती है, राइट। तो पॉलिप की बात की जाए तो पॉलिप किस में एब्सेंट होगा, तो हाइड्रा में तो पॉलिप होता है, ठीक है। फाइसेलिया, ओबेलिया, ऑरेलिया, ओबेलिया के अंदर भी दोनों होते हैं, कौन, medusa and polyp, polyp and medusa, ठीक है। Only this is the one, जो ओरेलिया है ना, ओरेलिया के अंदर पॉलिप एब्सेंट होगा, पॉलिप एब्सेंट होने वाला है, विच इज योर जेलीफिश। और ओबेलिया जो है वो आप जानते हैं दिस योर मून जेली, तो इसमें तो होगा ही होगा moon jelly, this is your jellyfish, ठीक है। इसके अलावा इन दोनों में भी क्या होता है आपको पता है, there they also have the polyp form, polyp present, इसमें भी प्रेजेंट होगा। फाइन, नेक्स्ट पे आते हैं 26, कह रहा है changes that allow the conversion of larval stage into adult stage, what do we call this process. तो काफ़ी फेमस सवाल है, कई बार ये मतलब हम हमारे टीचर्स वाले एरा में हमसे भी पूछा जाता है ये सवाल कि बताओ इन चारों वर्ड्स में डिफरेंस क्या है, मेटाजेनेसिस, अल्टरनेशन, मेटामॉर्फोसिस या मेटास्टेसिस। सो मेटास्टेसिस तो किसमें आता है आपको पता है, कैंसर में आता है, ability of cancerous cell to spread, तो ये तो हम कैंसर में पढ़ते हैं, ठीक है। मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, तो मेटाजेनेसिस जो होता है this is alternation of generation, alternation of generation, और जो लार्वा से एडल्ट में बनना इसे आप मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, जैसे फ्रॉग में होता है, है ना, लार्वा से फ्रॉग में कन्वर्ट या एडल्ट में कन्वर्ट होना, that is your metamorphosis. So this is the correct answer. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 27 पे। Which one of the following phylum is correctly match with its two general features. तो आपको बताना है कि कौन सा वाला फाइलम जो है वो सही मैच हो रखा है इनमें से। तो रीड कीजिए, मैं भी करता हूँ। हो गया, चलिए साथ में करते हैं सॉल्यूशन इसका। तो सॉल्यूशन अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि मोलस्का, आर्थ्रोपॉड्स, कॉर्डेटा एंड इकाइनोडर्मेटा। तो मोलस्का जो है नॉर्मली कैसे होते हैं, ओवीपेरस या डेवलप थ्रू अ ट्रोकोफोर और वेलेजर लार्वा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आर्थ्रोपॉड जो है इनकी बॉडी डिवाइड होती है head, thorax, abdomen and respiration by trachea. क्या ये ट्रैकिया से रेस्पिरेशन करते हैं? नहीं, सारे के सारे ट्रैकिया से रेस्पिरेशन नहीं करते, कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास क्या होते हैं, बुक लंग्स भी होते हैं, बुक गिल्स भी होते हैं, ठीक है, बुक लंग्स भी होते हैं, तो ये सब भी इनके पास होता है, सिर्फ ट्रैकिया ही नहीं होगा। नेक्स्ट कॉर्डेटा जो है non chordates at some stages and separate anal and urinary opening outside this. तो क्या नोटोकॉर्ड कुछ स्टेज में पाई जाती है क्या, या पूरे स्टेज में आ, करती है? तो आपको पता है कि जो कॉर्डेटा में सिफेलोपॉडेट्स हैं उनके अंदर नोटोकॉर्ड पूरी लाइफ के लिए परसिस्ट करती है, तो ये गलत है। Some stages like in cephalopods, सिफेलोकॉर्डेट्स जो होते हैं इनके अंदर जो नोटोकॉर्ड है, नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट लाइफ। और जो हमें, जैसे हमारा कौन है, हमें आपके वर्टिब्रेटा, उनमें क्या होता है कि जो ये नोटोकॉर्ड है वो कन्वर्ट हो जाती है वर्टिब्रल कॉलम्स के अंदर और परसिस्ट करती है पूरी लाइफ के लिए। इकाइनोडर्म्स की बात करें तो यार रेडियल सिमेट्री होती है क्या इकाइनोडर्म्स के पास? नहीं। इकाइनोडर्म्स का जो लार्वा है ना उसके पास होती है बायलेटरल और एडल्ट के पास होती है रेडियल, और इंटरनल फर्टिलाइजेशन ये भी गलत है। फाइन, तो option number A is the correct answer. Next question number 28, थोड़ा सा लंबा है but again believe me last के तीन सवाल और कर लिए ना सफल हो जाएगी तुम्हारी मेहनत, ठीक है। कह रहा है टॉर्पीडो जो है क्या इलेक्ट्रिक ऑर्गन है, capable for generating the strong electrical shocks to paralyse the prey. Bony fishes जो है उनके पास क्या pectoral, pelvic, dorsal, anal, caudal fins होते हैं स्विमिंग के लिए। एम्फीबियंस की स्किन मॉइस्ट होती है और क्या उनके पास थिक स्केल्स होते हैं। बर्ड्स जो हैं पोइकिलोथर्म्स होते हैं और यूनिक कैरेक्टर है मैमल्स का कि वो मिल्क प्रोड्यूस कर सकते हैं मैमरी ग्लैंड्स की मदद से। कौन सी सही कौन सी गलत, देखें पढ़ लिया, चलिए आंसर लगा रहा हूँ मैं इसका। तो भाई पहली बात तो बिल्कुल सही है, करेक्ट, जिसे आप कहते हो क्या टॉर्पीडो, है ना, जिसे आप इलेक्ट्रिक, जो कि एक तरह की कार्टिलेजिनस फिश है, कार्टिलेजिनस फिश। नेक्स्ट कह रहा है बोनी फिशेस के पास क्या ये सब कुछ होता है, बिल्कुल सही बात है। बोनी फिश के पास ओपरकुलम भी होता है, है ना, फिन्स भी हैं, कॉडल भी हैं। एम्फीबियंस की स्किन तो मॉइस्ट है लेकिन उनके पास थिक स्केल्स नहीं होते, राइट। बर्ड्स जो हैं पोइकिलोथर्म्स होती हैं क्या? नहीं, बर्ड्स जो हैं वो आपकी होम्योथर्म्स होती हैं, होम्योथर्मल लाइक मैमल्स। नेक्स्ट कह रहा है आपके पास जो मैमल्स हैं उनके पास मैमरी ग्लैंड्स होते हैं, सही बात है, दिस इज करेक्ट। तो सी मतलब थर्ड और फोर्थ जो है ना वो गलत है, बाकी फर्स्ट सेकंड फिफ्थ जो है वो सही है, तो option number B is the correct answer. 29 matching करनी है, बताओ कौन से वाला इनमें से सही मैच हो रखा है, आपको ये बताना है। तो रीड इट बाय योरसेल्फ, फिर हम साथ में देखते हैं क्या होगा इसका आंसर। तो पिटेरोमाइजोन जो है कि आपका एक्टोपैरासाइट है और साइक्लोस्टोमा का एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही है। पिटेरोमाइजोन जो है आ, जिसको आप लैम्प्रे भी कहते हो, it's also called as lamprey. क्या लिख दे रहा हूँ मैं, पिटेरोमाइजोन जो है इसको आप लैम्प्रे भी कहते हो, ठीक है। और कहाँ पे आता है, साइक्लोस्टोमा में, this is correct. Fine, next क्या रहा है, अच्छा इसने कहा है कि कौन सा वाला इनमें से आ, सही है। ओके, इक्थायोपस जो है क्या आपका टेरेस्ट्रियल है और रेप्टाइल्स में आता है? नहीं, इक्थायोपस जो है वो आपका कौन होता है, दैट इज अ एम्फीबियन, है ना, tailless amphibian, limbless sorry, so it's a limbless लेस एम्फीबियन। नेक्स्ट देखो, कह रहा है लिमुलस जो है क्या आपका पाइसेस में आता है? नहीं, लिमुलस जो है ये आपका आर्थ्रोपॉड्स में आता है, आर्थ्रोपोडा। नेक्स्ट जो एडेम्सिया क्या ये पॉलीफेरा में आता है? नहीं, ये आता है नाइडेरिया में। Fine, that's how we can say only option number A is the correct answer, which is the अब आंसर, राइट। लास्ट सवाल देखो, थर्टी क्वेश्चन कह रहा है which of the following is incorrect. कौन सी इन सब में से इनकरेक्ट स्टेटमेंट है? पैरापोडिया जो है they are lateral appendages in arthropods use for swimming purposes. Radula जो है ये आपके मोलस्का है and the structure involve in excretion. Aschelminthes dioecious हैं, इकाइनोडर्म्स जो है ये एडल्ट हैं और जो टीनोफोरा हैं दे आर डिप्लोब्लास्टिक। ठीक है, चलिए लास्ट सवाल को भी लगाते हैं और फिर हम करेंगे हमारे आज के सेशन की समाप्ति, समाप्ति, समाप्ति। <laughs> ओके, खैर पैरापोडिया जो है क्या आपके ये स्विमिंग के लिए काम आता है? बिल्कुल सही बात है, आर्थ्रोपॉड्स के अंदर। रेडुला जो है क्या ये आपके एक्सक्रीशन में काम आता है? सही बात है। नेक्स्ट एस्केहेल्मिन्थीस जो है डाइशियस होते हैं, ये भी सही बात है। इकाइनोडर्म्स जो है क्या उनके एडल्ट जो है क्या वो रेडियल सिमेट्री शो करता है? ये भी सही बात है। और जो सिर्फ, अ, टीनोफोरा है क्या ये डिप्लोब्लास्टिक है? ये भी सही बात है, लेकिन इनमें से एक ऑप्शन तो गलत होगा, है ना। तो रेडु, अच्छा रेडुला जो होता है that is for feeding purpose, not for excretion. So anyway this is the wrong statement, तो वो एक्सक्रीशन के काम नहीं आएगा, राइट। और एस्केहेल्मिन्थीस जो होते हैं क्या ये डाइशियस होते हैं? नॉट सो, है ना। एस्केहेल्मिन्थीस और annelids, so I think Aschelminthes are dioecious, या it's correct. So first third Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Ctenophora are diploblastic, ये भी सही है। देखो फिफ्थ तो सही है, तो मतलब फिफ्थ तो आना चाहिए, तो ये भी आएगा और ये भी आएगा। बाकी फर्स्ट, फोर्थ एंड थर्ड, क्या थर्ड आना चाहिए? थर्ड जो है एस्केहेल्मिन्थीस है और एस्केहेल्मिन्थीस क्या डाइशियस होते हैं। और फोर्थ है एकाइनोडर्म्स जो है क्या रेडियल सिमेट्री शो करते हैं, तो सही है। एकाइनोडर्मेटा जो है इनके जो एडल्ट्स हैं वो रेडियल सिमेट्री शो करते हैं, तो फोर्थ भी आना चाहिए। तो फिफ्थ आ गया, फोर्थ आ गया, तो भाई ऑप्शन नंबर सी ही होगा। बाकी अगर स्टिल कुछ प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में तो मैं क्रॉस चेक करके आपको बता दूंगा, राइट। तो correct answer for this question is going to be option number C. Done. तो ये सवाल भी हमने कर लिया और इस तरीके से हमारे आज की इस मुलाकात के पूरे तीस सवाल खत्म होते हैं। Hopefully you enjoy this session and if you like our efforts please hit the like button, comment me if you have any suggestion for me. Uh, बाकी आपको कोई भी टॉपिक पढ़ना हो मुझसे, चैप्टर ही क्यों ना पढ़ना हो, थ्योरी पढ़नी हो, सवाल लगाने हो, चैनल पे आपको एन सी ई आर टी एग्जाम्पलर की पूरी सीरीज़ मिल जाएगी, वन शॉट की पूरी सीरीज़ मिल जाएगी, क्वेश्चंस हम इस टाइम पे आपको करा ही रहे हैं, राइट। तो make sure to share this channel with your friends and will see you in the upcoming classes. आप Lakshay Sir Biology के नाम से सर्च भी कर सकते हैं, आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। Bye bye, take care, all the very very best for your examination.